चंद्वा में रेल्वे ट्रैक पर मिला प्रेमी जोडे का सीर कटा सव लातेहर जीले के चंद्वा थाना छेतर अंतगत केक राही में रविवार को गाउं के निकट इस्तित रेल्वे लाइन पर यूवक और यूती का सर कटा सव संदेहास्त वे इस्तिति में बरामत किया गया है यूग की पहचान मुकेस मुंडा उम्र 22 वर्ष और यूती की पहचान रंजना कुमारी उम्र 20 वर्ष के रुप में की गई है दोनों चंद्वा थाना छेत्र के मलहान गाउं के रहने वाली थे प्रतम दिर्ष्ट्या घटना को प्रेमी यूगल के द्वारा आत्महत्या किये जाने का मामला समझा जा रहा है परंतु मुर्थ यूगों के परिजनों का आरोप है कि यह आत्महत्या नहीं बलकि पूरी तरह हत्या का मामला है मिली जानकारी के नुसार मुकेस रंजनी के बीच प्रेम प्रसंग चल रहा था इसी बीच सनीवार को दोनों घर से गायव थे सनीवार की देर रात इस मार्क से गुजरने वाली ट्रेन के लोको पाइलेट ने ट्रैक पर दो पड़े सौव होने की जानकारी स्टेशन मास्टर को दी जिसके बाद स्टेशन मास्टर ने मामली की सुचना पूलिस को दी घटना के सुचना मिलते ही चंदवा थाना परभारी आसोतोस कुमार वर्रेलोय सुरक्षा बलके जवानों ने घटना अस्थर पर पहुँच कर मामले की छानबिन शुरू कर दी पुलिस का कहना है कि चानबिन और पोस्ट माटव के बाद ही असपस्ट रूप से घटना के समध में कुछ कहा जा सकता है कड़वा के बच्चे को मिलने लगा आधुनिक तकनीकों से बड़े सहरों जैसा सिख्छा बच्चों के मानसिक और सारीरिक विकास के लिए म्यूजिक वर डांस इंडोर वर आउटडोर गेम के साथ दूर दराज के बच्चों के बच्चों के लिए सुरक्षित वाहन की ब्योग था अक्सफ़र पब्लिक स्कूल नारायन पूर्ट टंडवा गडवा